आज की इस वीडियो हम बात करने जा रहे हैं कि पिता का प्रॉपर्टी में पुत्र को कब हिस्सा नहीं मिलेगा। यदि कोई पुश्तैनी प्रॉपर्टी है तो उसमें किस किस स्थिति में पुत्र का हिस्सा नहीं मिलने वाला है। यदि पुत्र चाहे कोर्ट में केस भी करना तो ऐसे भी स्थिति में पुत्र को बिल्कुल भी हिस्सा नहीं मिलने वाला है। तो इसी के बारे में आज के इस वीडियो हम विस्तार से बताने जा रहे हैं। तो यदि आप वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा तो आपको हर चीज़ विस्तार से समझ में आ जाएगा। तो आप वीडियो में आखिरी तक बने रहें, ठीक है। चलिए सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं प्रॉपर्टी का प्रकार के बारे में। तो एक होता है स्व अर्जित संपत्ति और एक होता है पुश्तैनी प्रॉपर्टी। तो जो पुश्तैनी प्रॉपर्टी होता है उसी को इंग्लिश में एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी कहा जाता है और यही एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी को ही इनहेरिटेड प्रॉपर्टी के नाम से ही जाना जाता है। मतलब ये दोनों सेम ही मान के आप चल सकते हैं, ठीक है, जो विरासत में प्रॉपर्टी मिला गया है। और दूसरा होता है सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी, जो आपका पिता या फिर आपका जो भी मतलब फैमिली है वो स्वयं कमा के अर्जित करता है, कमा के यदि कोई प्रॉपर्टी खरीदता है तो उसे स्व अर्जित या सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी कहते हैं। अब मान लीजिए कोई भी पुत्र का या फिर पुत्री का हिस्सा किस किस स्थिति में प्रॉपर्टी में होगा और किस स्थिति में नहीं होगा, इसके लिए जो है मतलब धर्म के आधार पे अलग-अलग लॉ बनाया गया है। तो जैसे मान लीजिए कोई हिंदू धर्म है या फिर कोई सिख धर्म है या फिर बौद्ध है या फिर जैन है, तो ये सब के लिए जो लागू होगा कानून, वो कानून है हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 1956। इसी को बाद में संशोधित किया गया 2005 ईस्वी में। तो संशोधित करने के बाद सिर्फ यही बात इसमें मतलब ऐड किया गया संशोधन में कि जैसे पुत्र को प्रॉपर्टी में हिस्सा मिलता है उसी प्रकार से पुत्री को भी हिस्सा मिलेगा। हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम मतलब संशोधित अधिनियम 2005 में ये बात कहा गया। तो अब जैसे पुत्र को हिस्सा मिलता है उसी प्रकार से अब पुत्री को भी प्रॉपर्टी में हिस्सा मिलने लगा। अब चलिए हम लोग बात कर लेते हैं, यदि कोई ईसाई धर्म के लिए है तो उसके लिए कानून बनाया गया है भारतीय उत्तराधिकार अधिनियम, और यदि कोई मुस्लिम है तो उसके लिए मुस्लिम पर्सनल लॉ बनाया गया है। तो उत्तराधिकार जो है इसी के हिसाब से अलग-अलग धर्म के हिसाब से जो है वहाँ पे तय किया जाता है। तो जो पुश्तैनी प्रॉपर्टी होता है, तो पुश्तैनी प्रॉपर्टी उस प्रॉपर्टी को कहते हैं जो कम से कम 4 पुश्त से चले आ रहा है। जैसे मान लीजिए आपका पिताजी को जो पुश्तैनी प्रॉपर्टी मिला है वो यदि आपका मतलब पिता का जो दादाजी है उससे यदि वो मिलता तो ऐसे स्थिति में वो पुश्तैनी प्रॉपर्टी होगा। साथ ही साथ पुश्तैनी प्रॉपर्टी तो होगा ही जो मतलब अपना पूर्वज से मिला है, साथ ही साथ 4 पुश्त यहाँ पे काउंट हो जाएगा। यदि आपका पिताजी को मतलब आपका पिताजी को जो प्रॉपर्टी मिला है वो आपका पिताजी का जो दादाजी है उसके द्वारा यदि मिलता है तो ऐसी स्थिति में 4 पुश्त काउंट हो जाएगा, ठीक है। फर्स्ट आप हो गए, सेकंड आपका पिताजी, थर्ड जो है आपका दादाजी और फोर्थ जो है आपका पिता का दादाजी, ठीक है। इस टाइप से जो है काउंट किया जाता है। तो ऐसे स्थिति में जो मतलब पुश्तैनी प्रॉपर्टी है जो पूर्वज के द्वारा मिला है तो यहाँ पे पुत्र को हिस्सा मिल सकता है और नहीं भी मिल सकता है। चलिए हम इसको विस्तार से बताने का प्रयास करते हैं। अब मान लीजिए यदि कोई पुश्तैनी प्रॉपर्टी है और वो बिना बंटवारा का है, साथ ही साथ यदि कोई पूर्वज के द्वारा, मान लीजिए आपका पिता को कोई प्रॉपर्टी जो मिला है आपका दादा के द्वारा, वो प्रॉपर्टी आपका दादा के द्वारा पिता को गिफ्ट किया गया है या फिर वसीयत किया गया है या फिर रजिस्टर्ड डीड किया गया है, ऐसे स्थिति में यदि मिला है, मतलब इस सोर्स से यदि मिला है, यानी कि यदि गिफ्ट डीड से मिला है या फिर वसीयत के द्वारा मिला है या फिर सेल डीड के द्वारा मिला है, तो ये प्रॉपर्टी में पुत्र का हिस्सा बिल्कुल भी नहीं होगा। ये प्रॉपर्टी जिस व्यक्ति को मिला है वो कोई भी व्यक्ति को बेच सकता है या फिर कोई व्यक्ति को दान कर सकता है। उसका जो भी संतान होगा, यानी कि जो व्यक्ति दान करेगा उसका जो भी संतान होगा इस पे आपत्ति नहीं कर सकता है। हालांकि किस किस स्थिति में आपत्ति करेगा इस विषय पर हम पहले एक वीडियो बना चुके हैं, तो आप मेरा प्रीवियस वीडियो जाके देख सकते हैं। अब मान लीजिए यदि कोई पूर्वज का प्रॉपर्टी है और पूर्वज जीवित नहीं है, मृत्यु उपरांत वो प्रॉपर्टी मिला है फैमिली में कोई व्यक्ति को, मान लीजिए आपका जो दादा है उसका मृत्यु के पश्चात जो प्रॉपर्टी आपका पिता को हासिल हुआ है, दादा वाला प्रॉपर्टी, उसमें पुत्र का हंड्रेड परसेंट हिस्सा होगा। अब आप समझ गए होंगे कि किस प्रॉपर्टी में हिस्सा मिलेगा और किस प्रॉपर्टी में हिस्सा नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे एक चीज़ बताना बहुत ज़रूरी है, जिस अनुसार से पुत्र को हिस्सा मिलेगा उसी के अकॉर्डिंग पुत्री को भी बराबर बराबर हिस्सा मिलेगा। यदि मान लीजिए कोई पाँच डिसमिल ज़मीन है, ठीक है, और एक भाई और एक बहन है, तो ऐसे स्थिति में ढाई ढाई डिसमिल ज़मीन दोनों व्यक्ति के नाम होगा, दोनों जो है बराबर बराबर अधिकार रखेगा उस ज़मीन पे जो प्रॉपर्टी पुश्तैनी है, ठीक है। तो पुश्तैनी प्रॉपर्टी में भी कब हिस्सा मिलेगा नहीं मिलेगा वो तो क्लियर हो गया है। अब थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं कि मतलब बहन है तो उसको हिस्सा मिलेगा या नहीं। तो हंड्रेड परसेंट मतलब भाई के तरह ही बहन को भी पुश्तैनी प्रॉपर्टी में हिस्सा मिलेगा। यदि वो बहन का शादी हो गया है तो भी मिलेगा या शादी नहीं हुआ है तो भी मिलेगा। तो प्रॉपर्टी का जो वितरण होगा उसमें बराबर बराबर दोनों का अधिकार है, जितना बेटा को मिलेगा उतना ही बेटी को मिलेगा, दोनों को समान मिलेगा। फिर भी यदि वीडियो संबंधित आपको कुछ पूछना है तो आप नीचे comment करके पूछ सकते हैं। व्यू ठीक ठाक जा रहा है लेकिन लाइक आप लोग नहीं करते हैं, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए।